हालो शुडेंट्स द्रश्य सक्सेश अगेडमी ओनलाइन क्लासेश में एक बार पुन है आपका स्वागत है मैं विशाल सर एक बार पुन है आपका स्वागत करता हूँ जैसा कि मैं आपको जो मोस्ट इंपोर्टन पोईट्स हैं इंग्लिस लिट्रेचर में उनके बारे में लगातार आपको विडियोज दे रहा हूँ खासतोर से अभी आगामी परिच्छा 18 अप्रेल यानि की जूनियर सुपर्टेट के लिए तो उसमें मैंने आपको जो मोस्ट इंपोर्टन राइटर्स हैं उनके क्रम में चौसर से स्टार्ट किया था चौसर, सेक्सपियर, जॉ पर, तो बिलियम बर्ज नमाने वीडियो आपको दिया था जनल इंट, उनका उनकी लाइफ स्केच्छ के बारे में पताया था आज मैं उनके इंपोर्टन रर्क्स हों हैं इंपोर्टेंट वर्क्स पैसे तो एक राइटर बहुत सारे वर्क्स लिखता है लोकिन जो मोस्ट इंपोर्टेंट हैं जिसमें की कुश्चन्स पूंचे जाते हैं और जिनमें पूंचे जाने की पूर्ण संबाबना है उनके लिए मैं आपको एक वीडियो लेकर आया हूँ के सभी प्रमुक का रहे हैं अब इसमें पहला पॉइंट देखिए मैंने लिखा है टोटल लंबर आप सॉनेट्स कंपोस्ट वाई विलियम बर्सपर्थ आर 523 यानि कि बिलियम बर्सपर्थ साहब की अगर हम टोटल लंबर आप सॉनेट्स की बात करें तो अंग्रेजी साह से आपका यह तैयार हो जाता है कि हाव मैनी सॉनेट्स बर्सपर्थ कंपोस्ट तो आंसर होगा 523 दूसरा कोश्चन यह भी पुजाजा सकता है वेच इंग्लेश पोईट कंपोस्ट मोस्ट अप दपोईट्री तो मुस्ट अप देखिए तैन आंसर इस बिलियम साहब की फेमस पोईब्स कौन कौनसी है तो सबसे पहला मैं स्टार्ट करता हूँ एन इवनिंग बॉक एड्रेस टूए यंग लेडी और ये बिलियम बर्सपर्थ साहब की आई 1793 में नाम जयान सुलिजे एन इवनिंग बॉक एड्रेस टूए यंग लेडी 1793 उसके बाद descriptive sketches कौनसी आती है साब descriptive sketches और ये भी कब आई 1793 में उसके बाद third number पे आता है आपका loudamia loudamia ये आती है आपकी 1815 में 1815 उसके बाद आपकी next है lines written above 10 turned away ये इनकी बहुत ही महत्पूर्ण poem है बिसेज ध्यान रखिएगा इसमें से कई question आपके TGT PGT जो पिछली परिच्छा हुई है उसमें से पूछे गए हैं और ये कब आई इनकी 1798 में नाम ध्यान रख लिजिए lines written above 10 turned away और मैं ये poem आपको पढ़ाऊंगा जब अभी इसके 18 तारीक की जो परिच्छा होगी इसके बाद जब TGT का मैं बैच स्टार्ट करूँगा TGT के वीडियोस आपको दूँगा TGT PGT के लिए तब मैं आपको इसको गिस्तार से पढ़ाऊंगा तो ध्यान दखिएगा ये most important है इनकी poem lines written above 10 turned away 1798 now the next one is अगला आपकी आती है lyrical ballads कौन सी आई साहब lyrical ballads lyrical ballads क्या है एक poem का collection है साहब जो की co-authorship में लिखा गया बिलियम बर्ड्सवर्थ और S.T. College Samuel Taylor College दोनों ने मिलकर इस lyrical ballads की रचना की और इसका first जो publication होता है बो 1798 में हुआ 1798 में हुआ और ये date आप लोग बिसेज ध्यान रखें क्योंकि lyrical ballads के publication से ही अंग्रेजी साइट का एक नया युकारम हुआ जिसको हम लोग romantic age कहते हैं कौन साहब romantic age क्या जाता है lyrical ballads के publication के साथ ही romantic age का आरम होता है और ये बिलियम बर्ड्सवर्थ और S.T. College दोनों ने मिलकर लिखी थी now the next one is अगली है इनकी intimations of immortality जिन इस्टूरेंट्स ने M.A. का रखा है masters किया है तो उनको पता होगा intimations of immortality पॉइं बिलियम बर्ड्स पर साब की है और इसका पूरा नाम Ode on Intimation of Immortality है ये एक Ode है और ये कवाई 1806 में साहब बिसेज ध्यान रखिए Ode on Intimation of Immortality एक ऐसी पॉइं है जो कि बिलियम बर्ड्स पर साहब की maturity को दरसाती है दिखाती है कि अगला व्यक्ति कितना ज़्यादा मैच्वर था उसकी सोच उसकी philosophical ideas नेचर से उसका संबन्द जो की बहुत बिस्तारित तरीके से उन्होंने इस पॉइं में लिखने का का काम किया है तो नाम द्यान रखिए intimation of immortality 1806 उसके बाद बर्ड्स पर साहब की अगली पॉइं है जिसका नाम है पीटर बेल क्या नाम है साहब पीटर बेल और ये का बाती है 1819 में आई ये पीटर बेल उसके बाद नेक्स्ट है और ये आया आपका 1822 में पॉइं फिर से नाम द्यान रख लीजे और ये का बाई 1822 में उसके बाद नेक्स्ट है आपकी इसका पॉब्लिकेशन जो है बोटा है 1888 में यानि कि बिलियम बर्सवर्थ की डेत के कई बरसों के बाद नाम द्यान रख लीजे दे रेक्स्ट है बोटीन फिप्टी में हो गई थी लेकिन इसका पॉब्लिकेशन हुआ है 1888 में नाव देन नेक्स्ट वन इसका पॉप्लिकिस्टिन जो है बूगूता है 1815 में नाम द्यान रख लिजिए The White Doe of Rylestone और कब पग्लिकेशन होता है 1815 में नेकस्ट इनकी पॉईम है जो बहुत मैक्पोर्ड बो है Upon Best Minister ब्रिज नाम द्यान रख लिजिए Upon Best Minister ब्रिज ये इसका पग्लिकेशन होता है 1801 में बिसेज द्यान रखिये मैं जितनी भी ये प्रोइम दे रहा हूँ आपको इनके इंपोर्टेंट बर्क्स जो लेकर आया हूँ आप देख लेना कि इन ही मैंसे कोशन पूछे जाते हैं इसलिए मैं बहुत सोथ करने के बाद बहुत सभी कुछ देखने के बाद पढ़ने के बा इसलिए जरूर इसको ध्यान से देखें नेक्स्ट इन का है यरो रीबिस्टेड क्या नाम है साहब यरो रीबिस्टेड और इसका पब्लिकेशन होता है 1835 में अब इनके बारे में कुछ मैत्पूर्ट बाते और मैं लेकर आया हूँ उनकी बर्क से सम्बंदित तो देखिए नोट करके मैंने लिखा है तो नोट में पहला मैंने लिखा मोस्ट फेमस सॉनेट और बर्सवर्ट एज बर्सवर्ट साहब ने रेर सारी सॉनेट लिखी अभी मैंने आपको बताया था कि बर्सवर्ट साहब ने कुल कितनी सॉनेट लिखी है तो 523 सॉनेट मैंने अभी जैस की बताया था तो 523 में अगर हम बर्षबर साब की most famous sonnet की बात करें तो most famous sonnet है बर्षबर साब की the world is too much with us कौन सी है साब the world is too much with us आप मैंसे कई ऐसे students होगे जिन्होंने इस sonnet को पढ़ा होगा the world is too much with us को तो विसे ज्यान से नाम याद कर लिजिए most famous sonnet बर्षबर साब की first publication क्या थी तो साब first publication जो थी वो एक sonnet थी और इसका नाम क्या था the European magazine एक sonnet थी जो कि कायम पब्लेस होई थी European magazine में publish होई थी जब बिलियम बर्षबर साहब as a student पढ़ाई कर रहे थी तब इन्होंने एक sonnet लिखी दियो जिसका publication हुआ European magazine में तो ये इनका first published बर्षबर था वो भी एक sonnet थी now the next one is क्या बिलियम बर्षबर साहब ने कोई drama भी लिखा है तो देखे ये लिखा है point बिलियम बर्षबर तो road is only play only play जब only सब लगाते हैं तो एक मात्र play नाम क्या था साहब The Borders क्या नाम था The Borders जोकि एक worst tragedy थी यानि पोईटिक tragedy थी जो बर्षबर साहब ने 1795 से लेकर 1797 के बीच लिखी थी तो फिर से नाम क्यात कर लिजिए बिलियम बर्षबर साहब ने मात्र अपने जीवन काल में एक play लिखा जिसका नाम है The Borders जोकि एक worst tragedy है और जो बर्षबर साहब ने 1795 से 1797 के बीच लिखी है उसके बाद next है आपका After Burst for Death, His wife Mary published his lengthy autobiographical poem to college in 1850 though it was composed in 1805 ध्यान से तुन लिजिए बिलियम बर्षबर साहब की death हो जाती है 1850 में 1850 में उनकी death के बाद उनकी जो wife थी नाम था Mary उन्होंने क्या किया इनकी landy autobiographical जो poem थी उसको जा नाम था poem to college नाम क्या था poem to college उसका publication कराया 1850 में इनकी मरत्यों के बाद हाला कि इस poem की रचला बिलियम बर्षबर साहब ने कब कर ली थी 1805 में 1805 में तो इनकी मरने के बाद कौन सी आई poem poem to college ये क्या है इनकी autobiographical poem है इसको publics किस ने कराया था मेरी जी ने इनकी wife ने और इनकी इसकी जो आप कहें के menu script उन्होंने तयार कब कर ली थी 1805 में now the next one is बिलियम बर्षबर्थ स्टी कॉलरेज एंड रॉबर्ट साओदे known as lake poets मैंने कल जब बिलियम बर्षबर्थ साब के बारे में आपको बताया था तब भी मैंने आपको बताया था कि बिलियम बर्षबर्थ साहब को lake poets कहा जाता है क्योंकि इनका जन्म lake district land में हुआ था तो अकेले बिलियम बर्षबर्थ नहीं बलकि मेरा ये वीडियो भी पसंद आया होगा और ये बहुत ज्यादा हैलफुल होगा आपकी आगामी परिच्छा जूनियर सोपर टैट के लिए इसलिए इसको जरूर अंतक देखें नोट्स बनाएं और अगर यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज लाइक कमेंट और सेयर जरूर करें और अधिक से अधिक लोगों तक मेरे चैनल को पहुंचाएं और यदि आपने अब तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब माई चैनल और सब्सक्राइब करते समय बैल आइकन बटन जरूर दबाएं जिससे की मेरा में आगने